हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये क्लास सिक्स का मैथ है, क्लास सिक्स एनसीईआरटी का ये मैथ है, चैप्टर फाइव है और एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री। तो आज हम लोग इसको Solve करेंगे और यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया हुआ है एंगल्स के बारे में क्वेश्चन दिया हुआ है। तो यहाँ पे कई सारे एंगल्स का नाम दिया हुआ है, straight angles, right angle, acute angle, obtuse angle. तो ये सारे एंगल्स के बारे में सबसे पहले हम लोग को जानकारी होना चाहिए कि ये एंगल्स क्या होते हैं और अलग-अलग एंगल एक दूसरे से किस प्रकार से भिन्न हैं। तो इसी के बारे में सबसे पहले एक पेपर में ले लेता हूँ। यहाँ पे मैं सबसे पहले एंगल्स के बारे में आप लोगों को बतलाऊंगा, एक एक एंगल्स को डिटेल कर दूंगा। आपको इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मैं शॉर्ट में बतला देता हूँ। आपको सीधा समझना। सबसे फर्स्ट में आता है एक्यूट एंगल। तो एक्यूट एंगल जो होता है इसको हम लिख सकते हैं एंगल्स, इसमें कई सारे एंगल्स बन सकते हैं। इस तरह से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं, angles that are between zero degree and ninety degree. जो एंगल जीरो डिग्री और नाइन्टी डिग्री के बीच में हो, मतलब आप समझ लीजिए कि यहाँ पे ये जीरो डिग्री से बड़ा, मतलब greater than, greater than zero degree and less than, less than ninety degree. इससे बड़ा और नाइन्टी डिग्री से छोटा जो एंगल होगा उसको हम एक्यूट एंगल कहते हैं। इसको हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं छोटा सा ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। ये, ये सीधी लाइन है और यहाँ पे ये इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे ये लाइन हो गया, ये यहाँ पे ये जो एंगल बनेगा ये एक्यूट एंगल हो जाएगा, ये 90 डिग्री से कम होगा। ये हो गया। उसके बाद राइट एंगल, अब ये आगे चलेगा, ऊपर चलेगा तो ये सीधा हो जाएगा राइट एंगल। तो यहाँ पे राइट एंगल एक ही प्रकार का बनता है, इसीलिए मैं यहाँ पे सिंगुलर वर्ड यूज़ कर रहा हूँ। इस प्रकार से हम शॉर्ट में इसको डिफाइन कर सकते हैं, angle that is 90 degree accurate. जो एंगल बिल्कुल 90 डिग्री का हो वह राइट एंगल कहलाता है। तो ये सीधा सीधे इस तरह से बनता है, ये लाइन होता है और यहाँ से बिल्कुल सीधा इस तरह से बिल्कुल सीधा ये लाइन रहेगा। और यहाँ पे राइट एंगल को इस तरह से गोल शो नहीं किया जाता है, यहाँ पे इस तरह से शो किया जाता है। ये इससे भी आपको पता चल जाए कि यहाँ पे राइट एंगल बना हुआ है। ये हो गया। उसके बाद ये यहाँ चला, फिर इसके बाद इतना सीधा हो गया, फिर इसके आगे चलेगा। जब इसके आगे चलेगा तो ऑब्ट्यूज एंगल कहलाता है वो, ऑब्ट्यूज एंगल। तो हम इसको डिफाइन कर सकते हैं इस तरह से। हम इसको डिफाइन करेंगे angles that are 90 degree and यहाँ पे बिटवीन हो जाएगा, यहाँ पे इसके बीच में between angles that are between 90 degree and 180 degree, मतलब 90 डिग्री से ज़्यादा और 180 डिग्री से कम। तो ग्रेटर देन यहाँ पे लिख सकते हैं, ग्रेटर देन शॉर्ट में ऐसे दिखा सकते हैं 90 degree and less than 180 डिग्री, 90 डिग्री से बड़ा होना चाहिए और 180 डिग्री से छोटा होना चाहिए। तो हम इसको कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, एक यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक लाइन इस तरह से लेते हैं और यहाँ से ये सीधा से इधर जाएगा, तो इस तरह से ये हो गया। तो इसको हम इस तरह से दिखाएंगे, ये इस तरह से होगा, ये हो गया ऑब्ट्यूज एंगल। उसके बाद आ जाएगा ये लाइन और आगे जाएगा तो ये सीधा हो जाएगा, बिल्कुल स्ट्रेट, इसीलिए नाम दिया गया स्ट्रेट एंगल। स्ट्रेट मतलब सीधा हो गया, तो इसको 180 डिग्री का जो एंगल बनता है उसको स्ट्रेट एंगल कहते हैं। इस प्रकार से हम डिफाइन कर सकते हैं angle that is 180 degree accurate, मतलब बिल्कुल 180 डिग्री का होना चाहिए। तो 180 डिग्री में सीधा लाइन बनता है, इसीलिए इसका नाम भी दिया गया स्ट्रेट एंगल। तो ये इस तरह से ड्रॉ करना है तो इस तरह से करेंगे और यहाँ बीच में पॉइंट जाना रहेगा, फिर इसको हम इस तरह से दिखाएंगे, ये इस तरह से। ये हो गया 180 डिग्री का एंगल हो गया। उसके बाद इसके इससे और आगे चलेगा, और सपोज यहाँ से चलते चलते सबसे पहले एक्यूट चला, फिर राइट एंगल, फिर ऑब्ट्यूज, फिर यहाँ पे स्ट्रेट एंगल, और इससे आगे चलेगा। जब इससे आगे चलेगा तो उसका नाम आता है रिफ्लेक्स एंगल। इस तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं angles that are between 180 degree and 360 degree, मतलब 180 डिग्री से ज़्यादा और 360 डिग्री से कम। इसको हम इस तरह से कर सकते हैं, greater than, greater than 180 degree and less than 360 degree. हम डायरेक्ट इसको इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। ये हो गया। तो इसको हम पिक्चर इसका कैसे बनाएंगे, इसका पिक्चर बनेगा इस तरह से। एक यहाँ पे ये लाइन लिए और इसको ये सीधा से नीचे जाएगा, ये इस तरह से जाएगा, और इसको यहाँ से इस तरह से दिखाएंगे। ये, ये दिखाना बहुत ज़रूरी है, इसी से पता चलेगा कि रिफ्लेक्स एंगल है। इसमें दिखाया गया है, सब में दिखाया गया है, देख रहे हैं, इस तरह से पता चलेगा। और एक जो कंप्लीट एंगल होता है, मतलब कंप्लीट जितना जहाँ से चला था फिर वहाँ चला गया, तो वो उसको बोलते हैं कंप्लीट एंगल, जिसको हम डिफाइन कर सकते हैं कंप्लीट एंगल बोला जाता है या हॉल एंगल भी बोल सकते हैं इसको। कंप्लीट एंगल को हम लोग इस प्रकार डिफाइन कर सकते हैं, angle that is 360 degree accurate, मतलब जो एंगल 360 डिग्री का हो उसको कंप्लीट एंगल या हॉल एंगल कहेंगे। तो इसको किस प्रकार से बनाया जाता है, यहाँ पे मैं ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। ये इस तरह से एक बिंदु और यहाँ से ये लाइन खींचा गया और इसमें इस तरह का ये दिखाना है, ये शो कर रहा है कि ये एक कंप्लीट एंगल अब कंप्लीट घुमा हुआ है। तो ये इस तरह से ड्रॉ किया जाता है, ये हो गया कंप्लीट एंगल। तो इतने सारे एंगल्स होते हैं, तो इस चैप्टर में इससे ज़्यादा एंगल नहीं दे सकता है, इससे कम हो सकता है। कंप्लीट एंगल कई जगह नहीं दिया रहता है, हो सकता है कि कंप्लीट एंगल ना दिया हो लेकिन बाकी एंगल्स दिया होगा। तो आइए हम लोग देखते हैं अब।
ये है मैच करने के लिए दिया हुआ है, तो इसको मैच करना है। सबसे पहले यहाँ देखें कि स्ट्रेट एंगल, स्ट्रेट एंगल मतलब हो गया 180 डिग्री। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप लोगों को बेहतर समझ में आएगा। स्ट्रेट एंगल का मतलब हो गया 180 डिग्री, 180 डिग्री, ठीक है। और राइट एंगल का मतलब हो गया 90 डिग्री, 90 डिग्री। और एक्यूट एंगल का मतलब हो गया greater than zero and less than 90 degree, और यहाँ पे ग्रेटर देन 90 डिग्री से लेस देन 180 डिग्री, ये हो गया। और reflex angle greater than 180 degree, degree रहेगा यहाँ पे, और 180 डिग्री से लेके लेस देन 360 डिग्री। यहाँ पे फाइव एंगल्स दिया हुआ है, तो सिक्स एंगल्स में कंप्लीट एंगल जो होता है, तो यहाँ कंप्लीट एंगल का यहाँ पे मिलाने के लिए दिया हुआ है, लेकिन यहाँ कंप्लीट एंगल कहीं कुछ नहीं दिया हुआ है, इसीलिए एफ नंबर जो है वो बाद हो जाएगा, ये किसी में मैच नहीं करेगा। तो यहाँ पे पाँच ठो दिया हुआ है, ये मैच करेगा, तो कौन किसके साथ मैच करेगा, तो यहाँ पे ये हो गया वन के साथ straight angle, straight angle 180 degree. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि 180 डिग्री कौन सा होगा, तो यहाँ पे less than one fourth of a revolution, यहाँ रेवोल्यूशन करके दिया हुआ है, तो रेवोल्यूशन का मतलब है कि आप एक यहाँ पे सर्कल बना लीजिए, एक घड़ी जैसा मान लेते हैं, और एक सर्कल बनाने के बाद क्या है कि इसको चार भाग में बांट देना है, इस तरह से बांट दिए। यहाँ क्या है कि यहाँ चार भाग हो गया, चार भाग हो गया, तो one fourth, one fourth, one by fourth मतलब एक भाग हो गया। मान लेते हैं कि ये स्ट्रेट लाइन है और इस तरह से एंगल हम लोग इस तरह से बनाते जाते हैं, इस तरह से बनते जाता है। वहाँ यहाँ पे 180 डिग्री होता है, यहाँ पे जीरो डिग्री होता है, जीरो डिग्री, और यहाँ पे होता है 180 डिग्री, 180 डिग्री, और यहाँ होता है 90 डिग्री, ये होता है। उसके बाद इस तरह से यहाँ पे रिफ्लेक्स एंगल आ जाएगा, इसके बाद 180 से पार होता है तो रिफ्लेक्स एंगल आ जाएगा। तो फर्स्ट में क्या बोल रहा है, less than one fourth of a revolution, एक रेवोल्यूशन जो यहाँ से चलता है, राउंड करता है, तो वन फोर्थ से कम, less than one fourth, one fourth से कम, यहाँ से यहाँ के बीच में मतलब कम, इसका मतलब है कि एक्यूट एंगल की बात कर रहा है। तो एक्यूट एंगल कहाँ पे है, एक्यूट एंगल है यहाँ थ्री नंबर में, इसका मतलब थ्री नंबर जो है ए के साथ मैच करेगा। तो इसको यहाँ पे तो लिख दिए हैं, इसलिए मैच करना मुश्किल है, तो यहाँ लिख देते हैं इसका आंसर ए हो जाएगा, थ्री का ए, ये हो गया। उसके बाद टू नंबर में पढ़ के देखते हैं, more than half a revolution, मतलब मोर देन हाफ, हाफ मतलब आधा होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो है आधा है, आधा से ज़्यादा यहाँ से चलना शुरू किए हैं, यहाँ आधा पहुँचे और उससे भी ज़्यादा चले, उससे भी ज़्यादा चलेंगे तो क्या होगा, रिफ्लेक्स एंगल हो जाएगा। तो more than half a revolution, इसका मतलब रिफ्लेक्स कहाँ है, रिफ्लेक्स ये बी नंबर है, रिफ्लेक्स, तो रिफ्लेक्स जाएगा बी नंबर के साथ, यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पढ़ते हैं हाफ ऑफ ये रेवोल्यूशन, हाफ मतलब आधा बोल रहा है, तो आधा तो हम लोग जानते हैं, ये यहाँ से चला और यहाँ आधा चलेगा तो ये स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, और स्ट्रेट लाइन बनने का मतलब है कि स्ट्रेट एंगल, तो सी जो है वो जाएगा वन नंबर में, स्ट्रेट एंगल यहाँ लिखा हुआ है तो यहाँ हो जाएगा सी, ये सी हो गया। उसके बाद डी नंबर में one fourth of a revolution, one fourth, तो वन फोर्थ यहाँ गया, यहाँ से यहाँ जाएगा, वन फोर्थ यहाँ पे चार भाग है तो एक भाग चलेगा, यहाँ से यहाँ जाएगा तो बिल्कुल ये सीधा लाइन जाएगा, और सीधा लाइन का मतलब है कि ये राइट एंगल बनेगा, 90 डिग्री मतलब राइट एंगल, तो राइट एंगल कहाँ है, यहाँ पे है, ये डी नंबर जाएगा तो टू के साथ डी नंबर आ जाएगा, ये मैच कर जाएगा। उसके बाद क्या बची है, between one fourth and one two of a revolution, ये रेवोल्यूशन चलना है जो कि वन फोर्थ, वन फोर्थ यहाँ है और वन बाई टू यहाँ है, तो यहाँ से यहाँ और बिटवीन यहाँ से यहाँ इसके बीच में, तो यहाँ से चलना शुरू किया और यहाँ पे पहुँचा, इसका मतलब है कि ये ऑब्ट्यूज एंगल है, तो ई नंबर जाएगा ऑब्ट्यूज एंगल के साथ, ऑब्ट्यूज यहाँ पे है फोर नंबर में, तो ये ई हो गया, इस तरह से मैच हो जाएगा, ये कंप्लीट हो गया। यहाँ पे पाँच दिया हुआ है, पाँचों में से आ गया, तो ये सिर्फ एक्स्ट्रा हो जाएगा, ये किसी के साथ मैच नहीं करेगा, ये कंप्लीट एंगल है। क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे जो दिया हुआ है ये सिर्फ कर रहा है classify each one of the following angles as right, straight, acute, obtuse और रिफ्लेक्स। मतलब इस तरह से पहचानना है, ये सारे जो यहाँ पे पिक्चर्स बना हुआ है, तो इस तरह से कोई राइट एंगल हो सकता है, कोई स्ट्रेट एंगल होगा, कोई एक्यूट एंगल होगा, ऑब्ट्यूज और कोई रिफ्लेक्स एंगल होगा। तो यहाँ पे जब इतना सटा रहता है, या फिर आप प्रोटेक्टर ले सकते हैं, उससे नाप के पता कर सकते हैं कि ये एक्यूट एंगल है या राइट एंगल है। तो यहाँ पे देखने से भी पता चल जाता है, जब इतना झुका हुआ हो तो पता चल जाता है एक्यूट एंगल। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं एक्यूट, ये एक्यूट एंगल हो गया। उसके बाद यहाँ पे ये सीधी लाइन होता है, यहाँ पे अगर सीधा लाइन होता तो वो राइट एंगल हो जाता, तो राइट एंगल से और ज़्यादा बढ़ गया है, इसका मतलब है कि ये हो जाएगा ऑब्ट्यूज, ऑब्ट्यूज एंगल, ये हो गया ऑब्ट्यूज एंगल। उसके बाद यहाँ पे बिल्कुल परपेंडिकुलर सीधा लाइन खींचा हुआ है, इधर से भी, इधर से, इधर से, लेकिन यहाँ गोल कर दिया है, लेकिन इससे घबराना नहीं है, यहाँ पे इस तरह से रहता है, लेकिन यहाँ पे इस तरह से रहता है, इस तरह से ये नहीं दिया हुआ है, लेकिन फिर भी ये राइट एंगल है क्योंकि बिल्कुल सीधा लाइन है परपेंडिकुलर, इसका मतलब है कि ये राइट एंगल है, तो इसको हम राइट लिख देते हैं, राइट एंगल, ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे इसको देख रहे हैं, इस तरह से दिया हुआ है और ये इधर से दिखाया हुआ है। इसको देखते हुए आपको पहचानना है कि ये कौन सा एंगल है। यहाँ पे तो ये इतना ज़्यादा हो, आधा से ज़्यादा हो गया। अगर इसको सीधा लेते हैं तो सीधा यहाँ तक होगा, लेकिन उससे भी ज़्यादा। इसका मतलब है कि ये रिफ्लेक्स एंगल है। इसको हम लिखते हैं रिफ्लेक्स, ये रिफ्लेक्स एंगल हो गया। उसके बाद यहाँ पे लेते हैं तो यहाँ पे इस तरह से लाइन खींचा हुआ है, तो आप इधर उधर ना देखें, ये जो दिखाया गया है इसको इस तरह से एंगल को पहचानना है। तो यहाँ पे दिखाया गया, इस सीधी लाइन पे दिखाया गया है। तो सीधा लाइन जो होता है वो कौन सा एंगल होता है, स्ट्रेट एंगल होता है। तो इसको स्ट्रेट एंगल लिख देना है, S T R A I G H T, straight angle, ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे एम पिक्चर बना हुआ है, लेकिन एंगल कहाँ दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है और यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है तो यहाँ पे इतना सटा हुआ एंगल जो होता है वो एक्यूट एंगल होगा। तो यहाँ पे आप एक्यूट एंगल लिख सकते हैं, एक्यूट एंगल ही है, एक्यूट, एक्यूट एंगल। तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है एक्सरसाइज 5.3। इसके अगले वीडियो में मैं आप लोगों को 5.4 दूंगा। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। इसमें इसी तरह के और कई सारे वीडियो अलग-अलग चैप्टर के अलग-अलग सब्जेक्ट्स के आते रहेंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।